माननिय स्वास्थे एवं परिवार करल्यान मंत्री जी, माननिय राज्य मंत्री महोधया, सभी आमंत्रित महानुभाव, स्वास्थे मंत्राले द्वारा आयोजित बजट वेबिनार में हम आप सब का हार्दिक स्वागत करते हैं। सर, 2014 से आज तक स्वास्थ के छेतर में एक मेजर पैराडाइंग शिफ्ट हुआ है सर, और इसको किया है सर, आयुश्मान भारत की संकल्पना ने। आयुश्मान भारत की संकल्पना सर, चार स्थम्भों या फोर पिलर्स पर आधारित हैं। आयुश्मान भारत Health and Wellness Centers, आयुश्मान भारत प्रधान मंत्री जन आरोगे योजना, आयुश्मान भारत Digital Mission, प्रधान मंत्री आयुश्मान भारत Health Infrastructure Mission, इन चार स्तंबों पर सर, जो मुख्य फोकस रहा है और जिसने विभिन वार्शिक बजटों में reflection पाया है, वो है सर, Emphasis on Wellness सर, हम Preventive, Promotive और Curative Health के इन तीनों आयामों को बल दे रहे हैं, और केवल Treatment आधारित Health से हटकर, Wellness आधारित Health की ओर बढ़ रहे हैं सर, आपके मार्ग दर्शन में और नित्रित्व में Health के जो विभिन योजनाएं हैं सर, वो saturation mode पर क्रियानवित की जा रहे हैं, block level पर, subdivision level पर, जिला level पर, चाहे infrastructure हो, diagnostics हों या treatment facilities हों, उनको saturation mode पर implement किया जा रहा है साथ ही सर, देश में बनी हुई technology, particularly information technology का उपयोग करते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं आज के इस webinar में सर, तीन मुखे सत्र हैं, पहला सत्र आयुशमान भारत डिजिटल मिशन पर, दूसरा नैशनल टेली मेडिसन और ई संजीवनी प्लेटफॉर्म पर, और तीसरा टेली मेंटल हेल्थ कारेकरम पर, जिनकी घोशना इस बार के बजट में की गई है हम सब आशा करते हैं सर, कि आप हमें मार्ग दर्शन देंगे और आशिरवचन देंगे, जिसके लिए मैं आप से करबद अनुरोद करता हूँ, कि आप अपने मार्ग दर्शन से हम सब को अनुग्रहीत करें, दन्यवाद सर्थ नमस्कार जी, मंत्री मंडल के मेरे सयोगी, देश भर से, पब्लीक और पावेट सेक्टर में, हेल्थ केर से जुड़े, सभी प्रोफेशनल्स, परामेडिक्स, नर्सिंग, हेल्थ मेनेजमेंट, टेक्नलोजी और रिसर्च से चुड़े, सभी महानुभाव, देवियों और सज्जनों, सबसे पहले तो, आप सभी को, दुनिया के सबसे बड़े, वेक्षिनेशन, मिशन को, सफलता पुर्वक चलाने के लिए, 130 करोर देश वासियों की तरफ से, मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ, भारत का हेल केर सिस्टिम कितना एफिशेंट है, किस प्रकार मिशन ओरियेंटेड है, इसे आपने पुरी दुनिया के सामने एस्टाबिस किया है, साथियों, ये बजट बीते साथ साल से हेल्थ केर सिस्टिम को रिफॉर्म और ट्रांस्फॉर्म करने के, कि हमारे प्रयासों को विस्तार देता है, और जो बजट के सास्त्र के जानकार लोग है, वो इस बात को महसूस करते होंगे, कि डे वन से हमारी बजट हो या हमारी नीतिया हो, एक कंटिनूटी है, और प्रोग्रेसिव अन्फोल्मेंट है, हमने अपने हेल्थ केर सिस्टिम में एक होलिस्टिक एप्रोच को एडप किया है, आज हमारा फोकस हेल्थ पर तो है ही, वेल्नेस पर भी उतना ही अधिक है, हम इल्नेस के लिए जिम्मेदार फैक्टर्स को दूर करने, वेल्नेस के लिए समाज को प्रोच्षाइट करने, और बिमारी की स्थिती में इलाज को इंक्लूजिव बनाने पर फोकस कर रहे हैं। इसलिए स्वच्च भारत मिशन हो, फिट इंडिया मिशन हो, ओशन मिशन हो, मिशन इंद्रदनिश हो, आयुष्मान भारत हो, जलजीवन मिशन हो, ऐसे सभी इनिसिटिव को हमें जादा से जादा लोगों तक लेकर जाना है। साथियों, जब हम हेल स्रेक्टर में होलिस्टिक और इंक्लूजिवनेस की बात करते हैं, तो इसमें तीन फैक्टर्स का समाविस्ट कर रहे हैं। पहला, मोडरन मेडिकल साइंस से जुड़े इंफरस्रक्टर्चर और हुमेन रिसर्स का विस्तार। दूसरा, आयूस जैसी पारमपारिक भारतिय चिक्ट्सा पत्ततिस में रिसर्च को प्रोच्छान और हेल केर सिस्टिम में उसका एक्टिव एंगेजमेंट। और तीसरा, मोडरन और फुचरिस्टिक टेक्नोलोजी के माद्यम से देश के हर व्यक्ति, हर हिस्से तक बहतर और एफ़र्डेबल हेल्थ के सुविधाय पहुचाना। इसके लिए हमने हेल्थ सेक्टर के बजेट में काफी बुर्द्धी की हैं। साथियों, हम भारत में ऐसा हेल्थ इंफ्रास्रक्टर बनाना चाहते हैं, जो सिर्फ बड़े शहरों तक सिमीत ना हो। और आपने देखा होगा कि एक विशे लेकर के मैं लगाताव दुनिया के सामने बात कर रहा हूं। खास करके कोरोना के बात और मैं कह रहा हूं, वन अर्थ, वन हिल्थ। इसी स्पिरिट को हमें हिंदुस्तान में भी वन इंडिया, वन हिल्थ। इस मिशन को भी वैसे ही याने दूर तराज के खेत्रों में भी समान व्यवस्ताय विक्सित करना है। हमारा प्रहास है कि क्रिटिकल हेल्थ केर सुविधायें ब्लॉक स्तर पर भी हो, जिला स्तर पर भी हो, गामों के नदिक भी हो, इस इंफ्रास्ट्रक्शर को मैंटेन करना और समय समय पर अपग्रेड करना बहुत जरूरी है। इसके लिए प्राइवेट सेक्टर और दूसरे सेक्टर्स को भी जादा उर्जा के साथ आगे आना होगा। साथियों, बहतर पॉलिसी के साथ ही उनका इंप्लिमेंटेशन भी बहुत आवश्यक होता है। इसके लिए जरूरी है कि ग्राउन पर जो लोग पॉलिसी को उतारते हैं, उन पर जादा ध्यान दिया जाए। इसके लिए इस बजेट में हमने दो लाख आंगनवाडियों को सक्षम आंगनवाडियों में अप्ग्रेड करके उन्हें और ससक्त बनाने का प्रावधान किया है। यही बात पोशन 2.0 पर भी लाग होती है। साथियों प्राइमरी हेल्थ केर नेटवर्क को ससक्त करने के दिए डेड़ लाख हेल्थ एंड वैलनेस सेंटर्स के निर्मान का काम भी तेजी से चल रहा है। अभी तक 85,000 से जादा से जादा सेंटर्स, रूटीन चेक अप, वैक्सिनेशन और टेस्ट की सुविधा दे रहे हैं। इस बार के बजेट में इनमें में एंटल हेल्थ केर की सुविधा भी जोड़ी गई है। इसे जादा से जादा आबादी तक हम कैसे पहुंच सकते हैं। जागरुक का कैसे बढ़ाई जाए। इसके लिए हम सब को मिल करके आपको भी अपने प्रयास बढ़ाने ही चाहिए। साथियों, बहतर हेल्थ इन्फरा सिर्फ सुविधा ही नहीं बलकि ये हेल्थ सर्विस की डिमान भी बढ़ाता है। जो रोजगार बढ़ने का भी बहुत बढ़ा माध्यम है। बीते सालों में जैसे जैसे हेल्थ सर्विसिस इसकी डिमान बन रही है, उसके अनुसारी हम स्किल्ड हेल्थ प्रोफेशनल तयार करने का भी प्रयास कर रहे हैं। इसलिए बजेट में हेल्थ एजुकेशन और हेल्थ केर से जुड़े human resource development के लिए पिछले साल की तुर्णा में बजेट में बड़ी वृद्धी की गई है। मेडिकल एजुकेशन से जुड़े reforms और मेडिकल कॉलेजों के निर्मान में इससे जुड़ी हमारी प्रतिभद्धता से आप सभी भली भाती परिचित है। इन reforms को टेक्नोलोजी का उप्योग करके आगे कैसे बढ़ाया जाए। क्वालिटी अब मेडिकल एजुकेशन को और इंप्रूब कैसे किया जाए। अधीक इंक्लूजीव और एफोरेबल कैसे बनाया जाए। इसके लिए कुछ concrete steps एक तय समय सीमा में आपके तरफ से लिए जाने चाहिए। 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 हेल्थ केर से जुड़े हमारे objectives, biotechnology से जुड़ी research, medicines और medical equipments में आत्म निर्भरता के बिना हासिल नहीं हो सकते। कोरोना काल में हमने ये अनुभव भी किया है। generic, bulk drugs, vaccine और biosimilars के छेतर में विकास की संभावनाओं को हमें टैप करना है। इसलिए हमने medical equipments और दवाओं के कच्चे माल के लिए PLI स्किम शुरू किया है। साथियों, कोरोना vaccination में, कोविन जैसे platform के माध्यम से हमारी digital technology का लोहा पूरी दुनिया ने माना है। आईशमान भारत, digital mission, consumer और healthcare provider के बीच एक आसान interface उपलब्द कराता है। इससे देश में उपचार पाना और देना दोनों बहुत आसान हो जाएंगे। इतना ही नहीं ये भारत के quality और affordable healthcare system की global access भी आसान बनाएगा। इससे medical tourism बढ़ेगा और देश वास्चों के लिए income opportunities बढ़ेगी। इस वर्ष के budget में इस mission को ससकतर करने के लिए आईश्मान भारत digital mission के नाम से एक open platform की बात की गई है। इस प्रकार के नए कदमों से scope और impact पर हमें गंबीरता से चर्चा करनी होगी। साथियों, कोरोना काल में remote healthcare, telemedicine, teleconsultation लगभग दाई करोर मरीजों के लिए समाधान बन करके आया। शहरी और ग्रामे भारत में health access divide को कम करने में ये technology बहुत काम आ सकती है। अब तो हम देश के हर गाउं में fiber network पहुचा रहे हैं। 5G technology भी अब आने में देर नहीं होने वाली है। 5G technology के उपयोग से remote healthcare को जमीन पर उतानने के लिए हमारे private sector को अपनी भागीदारी बढ़ानी चाहिए। हमारे गाउं में इतनी dispensaries हैं। आउसके centers हैं। उनको हम शहरों के बड़े private और public अस्पतालों के साथ कैसे जोड सकते हैं। remote healthcare और tele consultation को कैसे बढ़ावा दे सकते हैं इस पर भी आपके सुझाओं का हमें इंतजार रहेगा। drone technology का healthcare में अधिक से अधिक उप्योग बढ़ाने के लिए health sector से जुड़े हमारी private company को भी आगे आना होगा। साथियों आयुष्की भूमिकातों आज पुरी दुनिया भी मान रही है। हमारे लिए गर्व की बात है कि WHO भारत में अपना विश्व में अकेला Global Center of Traditional Medicine शुरू करने जा रहे हैं। अब ये हम सभी पर निर्भर करता है कि अपने लिए भी और दुनिया के लिए भी हम आयुष्के बहतर समाधान कैसे तयार करें। कोरोना का ये कालखन, healthcare और pharma के मामले में भारत के सामर्थ से दुनिया को परिचित करना रेकाभी है। इसलिए इस वेमिनार से ताइम लाइन के साथ जरूरी action plan निकलेगा, तो मैं से बता हूँ ये बहुत बड़ी सेवा होगी। और भी मैं एक बात पताना चाहूँगा, खास करके private sector के साथियों से। आज हमारे बच्चे पढ़ने के लिए, खास करके medical education के लिए, दुनिया के छोटे-छोटे देशों में जा रहे हैं। वहाँ language भी problem है, फिर भी जा रहे हैं। देशका अर्बो खर्बो रुपिया बहार जा रहा है। क्या हमारे private sector बहुत बड़ी मात्रा में इस field में नहीं आ सकते। क्या हमारी राज्य सरकारे इस प्रकार के काम के लिए जमीनों को देने में उंग्या नितिया नहीं बना सकती हैं। थाकि अधिक तम डॉक्टर्स हमारियां तयार हो, पेरामेडिक्स तयार हो, इतना ही नहीं हम दुनिया के माग पूरी कर सकते हैं। हमारे पास जो डेमोग्राफिक डिविडेन है, उसका लाब इस छेत्र में हम बहुत। हमारे डॉक्टरों ने पिछले 4-5 दसत से पूरी दुनिया में भारत की इज्यत को बहुत बढ़ाया है। भारत का डॉक्टर जहां भी गया है, उसने उस देश के दिल को जीता है। भारत के डॉक्टर्स की टैलेंट को विश्वका सामान्य से सामान्य नागरिक पत अच्छा मानता है। इसका मटलब हमारा ब्रांडिंग हो चुका है। अब हमें योग ये लोगों को तैयार करने में तीजी लानी है। उसी प्रकार से दुनिया की सबसे बड़ी हमारी हेल्थ एस्वरन स्कीम, मैं इसको हेल्थ इंस्वरन स्कीम नहीं कहता हूं। और वो आईश्मान भारत, एश्वरन इंकम है। भारत सरकार ने इंस्वरन स्कीम लिया हुआ है। आपके अस्पताल अगर बड़े बन गए और वो गरीब यक्ति वहां आएगा, तो उसका पेमेंट भारत सरकार की वबस्ता से होने वाला है। आपके लिए पैसों के कारण मरीज नहीं आएंगे, वो स्थितियम नहीं नहीं है। क्या मेरे प्राइवेट सेक्टर के लोग टियर टू, टियर थी सिटी में इंफर सेक्टर के आगे आएं। आईश्मान भारत स्कीम के जो मरीज हैं, उनके लिए स्पेशल फसिलिटी डेवलप करें। आपको इंकम का कोई प्राइवेट नहीं होगा, आपके इंवेश्मान का रिटन मिलेगा। यानि इतनी योजनाए हैं और इन कामों में पब्लीक प्राइवेट पार्टनर्सीप यह हमारे देश के हिल सेक्टर को बहुत मजूद बना सकती हैं। और आपने देखा होगा कि हमारे आउवेद ने बहुत बड़ी प्रतिष्ठा प्राप्त की हैं। खास करके कोरोना के कालखन में हमारे हरबल प्रोडुक्ट जो हैं अद दुनिया में बहुत बड़ा एक्सपोर्ट बढ़ा है। बटलब की इसके प्रति आकरशन भड़ा है। हम सब मिल करके इन यूजनाओं को भी कैसे ले जाएं। मैं चाहूंगा खुले मन से। लीडर्सिप रोल लेने के लिए भारत को तयार करने के लिए। सिरफ बजेट के आकड़ों से बात बनने वाली नहीं है।